नमस्कार, SPORTS HOUR के HINDI संस्करण में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं सत्येंद्र मट्टू। SPORTS HOUR में हम डालेंगे नजर खेल जगत से जुड़ी हुई सभी खबरों पर। इन सभी खबरों पर चर्चा के लिए, उन पर समीक्षा के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं जाने माने खेल विशेषज्ञ रुपिंदर जी। रुपिंदर जी, बहुत बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो में आपका।
धन्यवाद सत्येंद्र।
शुरुआत करेंगे सुर्खियों से। Beijing Olympic gold medallist Bindra ने निशानेबाजी को कहा अलविदा। यूएस ओपन के डबल्स मुकाबलों में सानिया मिर्जा और रोहन बोपन्ना बढ़े आगे, पेस की जोड़ी हुई पराजित। विलियम्स बहने वावरिंका और एंडी मरे यूएस ओपन के चौथे दौर में। और फीकी शुरुआत के बाद हैमिल्टन पिछड़े, रोजबर्ग को मिला इटालियन ग्रां प्री का खिताब। खेल समाचार विस्तार से। बीजिंग ओलंपिक खेलों में 10 मीटर एयर राइफल में स्वर्ण पदक जीतने वाले भारत के अभिनव बिंद्रा ने रविवार को नई दिल्ली में निशानेबाजी से संन्यास लेने की आधिकारिक घोषणा की। पांच बार ओलंपिक खेलों में भाग लेने वाले और राजीव गांधी खेल रत्न से सम्मानित बिंद्रा ने कहा कि उन्होंने रियो में अपनी ओर से पूरी कोशिश की, पर नजदीकी अंतर से कांस्य पदक नहीं जीत पाए। उन्होंने करियर में समर्थन करने वाले अपने प्रशंसकों और सहयोगियों को धन्यवाद दिया। साथ ही युवा निशानेबाजों को कामयाबी पाने के लिए कड़ी मेहनत करने की सलाह दी। रुपिंदर जी, 2008 का वो लम्हा शायद कोई भूल नहीं पाएगा जब उन्होंने गोल्ड जीता था। और इस समय हम कहें कि एक अच्छा निशानेबाज अभी इस समय जा रहे हैं, उसका एक लॉस हमें उठाना पड़ेगा।
लॉस की तो बात छोड़ दो, क्योंकि पांच वो कर चुका है ओलंपिक्स और मेंटली टायर्ड है। ये एक स्पोर्ट है जिसमें चल सकते हैं एज के साथ, और अगर वो अपने वो परफेक्शनिस्ट हैं, वो सेटिस्फाई नहीं हो रहे हैं तो उसीलिए वो छोड़ रहे हैं।
हम्म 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 हम्म,
पर जो उन्होंने कर दिखाया है उसका एडवांटेज लो ना। उन्होंने कर दिखाया कि इंडिया में आज तक एक ही इंडिविजुअल गोल्ड मेडल है, और उसका तरीका इंडिविजुअल स्पोर्ट्समैन को समझना है।
बिल्कुल
सिस्टम कुछ नहीं हेल्प करता क्योंकि प्रोफेशनल नहीं है, खुद करना होता है।
ठीक।
उसने और उसके फादर ने मिलके खुद हायर किए कोचेस, सब जगह खुद गए, प्रोफेशनली आगे देखा, वर्ल्ड चैंपियनशिप्स में जीतने का पोटेंशियल एवेल्युएट करा और अपने आप को बिल्कुल ऊपर ला के दिखाया भारत में।
हम्म हम्म
और ये चीज़ से स्पोर्ट्समैन को सीख लेनी चाहिए। मुझे सिस्टम में इतना इतबार नहीं हो रहा क्योंकि अड़सठ साल से जो नहीं बदला अभी बदलने नहीं वाला, पर जब से बिंद्रा ने कर दिखाया तब से इंडियन स्पोर्ट्समैन को जागृत हो जाना चाहिए था।
बिल्कुल। हम्म हम्म।
आके मत ब्लेम करो, जैसे जयशा भी बोल रही है पानी ये वो सब कुछ अपने लिए आप कर लो और तुम वर्ल्ड क्लास होगे। दीपा करमाकर फोर्थ आई, क्यों? क्योंकि आठ दस कंपटीशन इस लेवल के खेले नहीं थी। जब गई थी वो फाइनली सोचने की पहुंच रही थी और वो पहुंची। ललिता बब्बर टेंथ आई, उसको चार रेस भागनी चाहिए थे। टिंटू का बेस्ट टाइमिंग भाग के बाहर हो गई। चार रेसेस उस लेवल के पहले क्यों नहीं भागे और अभी भी क्यों नहीं भाग रहे? अभी देखा आपने ललिता बब्बर की इवेंट में एक लड़की ओलंपिक में गोल्ड जीती थी, उसने उसके बावजूद दो डायमंड लीग में फाली में पार्ट लिया, एक में वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ा।
जी।
वो ख़त्म नहीं होता कि ओलंपिक ख़त्म हो गया तो सब कुछ ख़त्म हो गया। ये भारत का सिस्टम है। ये सिस्टम से अलग होके सोचा बिंद्रा ने और गोल्ड दिलाया।
ये राइट टाइम था उनके लिए।
इंडिविजुअल्स को सोचना होगा।
हम्म हम्म।
ये अभिनव बिंद्रा की देन है भारत के इंडिविजुअल स्पोर्ट्समैन के लिए। सिस्टम अपने टाइम से सोता हुआ जागेगा, तुम जाग जाओ।
हम्म हम्म।
बिंद्रा ने जगा दिया है। अब ब्लेम नहीं करना चाहिए स्पोर्ट्समैन को। अब मैं किसी स्पोर्ट्समैन के किसी ब्लेम पे नहीं सुनना चाहता, क्योंकि इंडिविजुअली हर स्पोर्ट्समैन अगर अपने चाहत से मजबूर है उसको आगे बढ़ना चाहिए।
अब ये देखना होगा कि बिन बिल्कुल।
अभी हाल ही में आपने देखा ललिता बब्बर बहुत खुश है, मैं थर्टी सिक्स ईयर्स बाद फाइनल में पहुंची।
हम्म हम्म। जी जी।
ये दिस शुड नॉट सेटिस्फाई. तुम्हें कहना चाहिए मैं अभी अगली बारी जाके जीत के दिखाऊंगी। तो ये अप्रोच है इंडियन सिस्टम का जो इंडिविजुअल्स में रिफ्लेक्ट होता है जब वो इंटेलिजेंट नहीं होते।
बिल्कुल और
पर बिंद्रा ने इंटेलिजेंस दिखाया, प्रिपरेशन की, डिस्पाइट द सिस्टम इंडिया को गोल्ड दिखाया और fortunately he is the only individual gold medal in the history of Olympics for India, which shows also and proves the point जो मैं बोल रहा हूँ कि सिस्टम कुछ नहीं करता है, इंडिविजुअल कर सकता है।
ठीक। को ही कुछ बिल्कुल बिल्कुल।
जागो इंडिविजुअल, फॉरगेट द सिस्टम, ये मेरी पुकार है।
और शायद बिल्कुल हम ये मानेंगे कि बिंद्रा जी के जो उनका एक्सपीरियंस था उसका फ़ायदा जो है हमारे और लड़कों को मिलेगा।
<laughs> पर कहाँ फायदा लेंगे? क्या बिंद्रा जी को, जिसके पास सारा इंटेलिजेंस है कि एक स्पोर्ट्समैन को क्या चाहिए, क्या इसको डायरेक्टर जनरल स्पोर्ट्स अथॉरिटी को बताएंगे?
हाँ हाँ।
नहीं, वो ही एक एडमिनिस्ट्रेटर आईएएस का पास किया हुआ वहाँ आएगा। इसके स्पेशलाइजेशन को कोई अमल, मेरी रीडिंग है, करने नहीं वाला। एक दो पोजीशन देंगे पेरिफेरल, कोई मेन डिसीजन मेकर कभी भी वो उनको नहीं बनाएंगे, क्योंकि वो अच्छा डिसीजन लेंगे। और ये सिस्टम जिस तरह से मैंने अड़सठ साल से पढ़ा है, अड़तालीस साल तो मुझे हो गए स्पोर्ट्स में, मैं नहीं देख रहा हूँ कि ये आगे बढ़ेगा। Harsh words but real words.
चलिए आगे बढ़ेंगे। भारत की सानिया मिर्जा और रोहन बोपन्ना ने अपने अपने जोड़ीदारों के साथ यूएस ओपन के तीसरे दौर में जगह बनाई, किंतु मिक्स्ड डबल्स में लिएंडर पेस का अभियान हार के साथ समाप्त हो गया। सानिया और चेक गणराज्य की बारबरा स्ट्राइकोवा ने विक्टोरिया गाल्बिच और निकोल मिलिचार को छह दो सात छह से पराजित किया। बोपन्ना और कनाडा की गैब्रियल दाब्रोव्स्की ने लुकास कोबोत और एंड्रिया हालावाकोवा को पाँच सात, छह तीन और दस सात से हराकर मिक्स्ड डबल्स के क्वार्टर फाइनल में प्रवेश किया। उधर पिछले विजेता लिएंडर पेस और मार्टिना हिंगिस को कोको वांदेविधे और राजीव राम की अमेरिकी जोड़ी के हाथों छह सात, छह तीन, ग्यारह तेरह से हार का सामना करना पड़ा। रुपिंदर जी, सानिया मिर्जा के जब भी खेलती हैं तो लगता है कि हाँ अब हमें जो है इसमें जो है उम्मीद की न, किरण नजर आती है। साथ में रोहन बोपन्ना अपने अपने जोड़ीदारों के साथ यूएस ओपन के तीसरे दौर में अगर जगह बनाते तो लगता है कि हाँ अब शायद हमें उम्मीद है।
और ओवरऑल अगर कुछ सीखना है, यूएस ओपन ने एक चीज़ सिखाई है, और ये चीज़ शायद ऑल इंडिया टेनिस फेडरेशन को पहले ही सीखनी चाहिए थी ओलंपिक से पहले, कि लिएंडर पेस अब वो लिएंडर पेस नहीं है जिन्होंने तुम्हें 96 में अटलांटा में मेडल दिलाया था। अब जब बोपन्ना जब बोपन्ना कह रहा है कि मेरे साथ साकेत माइनेनी खेलना चाहिए, फेडरेशन नहीं मानी।
चाहे उनके अभी रिकॉर्ड कितना ही हो।
अभी साकेत माइनेनी क्या खेला है यूएस ओपन में, इसी कारण ज़मीनी रियलिटी को देखते हुए बोपन्ना ने कहा था ये लंबा है, ये सर्विस अच्छा करता है, ये वॉली अच्छा करता है, इससे मेरी केमिस्ट्री बनती है, मुझे प्लीज़ इसके साथ डबल्स खेलने दो। उन्होंने कहा नहीं, और बोपन्ना और लिएंडर पेस को फोर्स किया वहाँ खेलने के लिए। और भारत का वैसे तो मौका नहीं था अगर साकेत भी खेलता, पर कम से कम दिल से खेलते और आगे तो बढ़ते। तो आगे की सोच हमारी फेडरेशंस को दिखाना होगा, ये यूएस ओपन ने दर्शा दिया है। ऑफ कोर्स मैं हाइंडसाइट में बोल रहा हूँ, पर फोरसाइट में सुनने वाली बात थी, प्लेयर बोल रहा है, ये नहीं कि तुम फोर्स कर दो उसको, वो कोई ज़मीनी रियलिटी, वो भी इंडिया के हित के लिए बोल रहा है। और ये सब चीज़ें फेडरेशन को प्रोफेशनली करनी होगी। जहाँ तक रही सानिया मिर्ज़ा की बात, आउटस्टैंडिंग है।
जहाँ तक रही असेसमेंट की बात, मिक्स डबल्स ईजीएस्ट होता है, उसमें इंडियंस अच्छे कर सकते हैं, सानिया अच्छी कर सकती है।
बारबरा के साथ। हम्म हम्म। हम्म
अभी फ़िलहाल वो अपना मैच खेल रही होगी, बोपन्ना भी उसमें है। मेंस डबल्स में बोपन्ना बेटर चांस था लिएंडर से, लिएंडर तो पहले राउंड में, मिक्स डबल्स में भी लिएंडर बाहर हो गए, सब पॉइंट्स प्रूव हो गए हैं फेडरेशन को। अब अगली बारी ये मिस्टेक कम से कम नहीं करना चाहिए। <laughs>
विलियम्स बहनों ने अपने अपने प्रतिद्वंद्वियों को पराजित कर अमेरिकी ओपन के चौथे दौर में आसानी से जगह बनाई। पुरुष वर्ग में एंडी मरे और स्टानिस्लास वावरिंका को अगले दौर में जगह बनाने के लिए कड़ी मशक्कत करनी पड़ी। दूसरी ओर इलिया मर्चेंको के खिलाफ खेल रहे निक किर्गियोस को हिप इंजरी के कारण मैच से बीच में ही हटना पड़ा।
टॉप सीड सेरेना विलियम्स को फ्लशिंग मिडोज में एक और आसान जीत मिली, जब उन्होंने स्वीडन की जोहान लार्सन को 6-2, 6-1 से शिकस्त देकर अमेरिकी ओपन टेनिस के चौथे दौर में प्रवेश किया। सेरेना के लिए ये ग्रैंड स्लैम मुकाबले में 307वीं जीत थी, जो ओपन एरा में किसी एक महिला द्वारा अर्जित सर्वाधिक मैचों में जीत का रिकॉर्ड है। दूसरी ओर उनकी बहन वीनस विलियम्स ने भी आसानी से जर्मनी की 26वीं वरीयता प्राप्त लारा सिंगमंड को 6-1, 6-2 से पराजित किया। आर्थर ऐश स्टेडियम में वीनस को जीत हासिल करने में कोई दिक्कत नहीं हुई। पुरुष वर्ग में दूसरी वरीयता प्राप्त एंडी मरे अपनी लय में नहीं दिखाई दिए। उन्होंने पाउला लोरेंजी के खिलाफ मैच में सैंतालीस गलतियां की। इस कारण वो अपना मैच सात छह, पाँच सात, छह दो, छह तीन से जीत सके। स्विट्जरलैंड के स्टानिस्लास वावरिंका के साथ भी यही कहानी देखने को मिली। वावरिंका ने डैन इवांस को चार छह, छह तीन, छह सात, सात छह, छह दो से शिकस्त दी। एक अन्य मैच में निक किर्गियोस ने इलिया मर्चेंको के खिलाफ अपना मुकाबला चार छह, छह चार, छह एक से उस समय जीता जब इलिया चोट के कारण मैच छोड़कर चले गए।
रुपिंदर साहब, विलियम्स बहनों के लिए क्या कहेंगे? 2000 में और 2001 में वीनस ने जो है यूएस ओपन जीता था और इधर सेरेना 2012, 13, 14 जीती थी, कुल मिलाकर के छः बार जीत चुकी हैं।
सेरेना विलियम्स तो आउटस्टैंडिंग है, वर्ल्ड्स ग्रेटेस्ट बनने में जा रही है।
हम्म हम्म।
स्टेफी ग्राफ को इक्वल किया, अभी उसको तोड़ेंगे, मार्गरेट कोर्ट को इक्वल करेंगे, तो वो तो बहुत ही उम्दा खिलाड़ी हैं वुमेन सेक्शन में।
बिल्कुल। हम्म हम्म। जी।
पर मैं तारीफ़ करूंगा वीनस की इसलिए क्योंकि वो अपने एक स्ट्रेंज इलनेस के कारण से वीक होती चली गई थी, परफॉर्मेंस चला गया था, पर इच्छा अभी भी जारी है और इतना आउटस्टैंडिंग कमबैक कर रही है कि मज़ा आ गया देख के कि चाहत पे इतना कुछ हो सकता है कि डिस्पाइट इंजरीज अच्छा कर रहे हैं।
हम्म हम्म। जी।
ओवरऑल टेनिस को अब सोचना होगा, इतना ज़्यादा टेनिस खिला रहे हैं। आपने ही देखा होगा एंडी मरे विम्बलडन खेला, ओलंपिक खेला, अब फटाफट यूएस ओपन आया।
बिल्कुल। हम्म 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 हम्म
इस चक्कर में जोकोविच इंजर्ड हो गए, नडाल इंजर्ड चल रहे हैं, डिफेंडिंग पोत्रो दो तीन साल की इंजरी के बाद वापस आए हैं, तो सब कुछ।
बिल्कुल। डिफेंडिंग चैंपियन जबकि हाँ।
निक किर्गियस वो तो अभी जूनियर ही हैं, वो भी हिप इंजरी हो जाती है, तो ऑफ फॉर्म चल रहे हैं, नॉट सो गुड, इंजर्ड नहीं है पर ऑफ फॉर्म।
स्टानिस्लास वावरिंका पर अभी बीच में एक दौर था कि उनका, हाँ।
वो अच्छा था, लास्ट ईयर फ्रेंच ओपन जीते थे, जोकोविच को हराया था, पर अभी थोड़ा सा उसके बाद से ऑफ फॉर्म चल रहे हैं, उस टॉप लेवल पे नहीं है।
हम्म हम्म
Andy Murray looking the most dominant. Del Potro का रिटर्न बहुत अच्छा है क्योंकि उन्होंने हमने ओलंपिक में भी देखा था, बहुत अच्छा फाइट दिया था, अभी भी बहुत अच्छे फॉर्म में खेल रहे हैं। तो मरे और पोट्रो फ्रंट रनर्स। वुमन में सेरेना विलियम्स जिनको खाली हरा सकती है मेरे हिसाब से Angelique Kerber, other than that कोई भी हराना मुश्किल है।
मतलब अभी
स्ट्रेंज इमोशनल मैचअप होगा सेरेना और वीनस का शायद सेमीफाइनल में, और सेरेना इजी विनर।
अगर हुआ, हाँ हाँ। अ, अ, कुछ अपसेट कहीं नज़र आपको लगते हैं, चाहे हम महिला वर्ग की बात करें या पुरुष वर्ग की बात करें, लग सकता है कि कहीं ना कहीं कुछ
छोटा upset in the sense that Kerber Serena को हरा दे या पोत्रो मरे को हरा दे, उससे अलावा कुछ खास नहीं होने वाला।
हम्म हम्म हम्म,
जोकोविच इंजर्ड है, कुछ खास नहीं करने वाले। अगर उनकी इंजरी कर्टसी भगवान कुछ शायद उनका साइड ले रहा है, दो वॉक ओवर्स मिल गए उनको, एक कंप्लीट वॉक ओवर, एक फोर टू के बाद मिल गया, उतना रेस्ट से अगर उनकी इंजरी रिकवर होती है maybe he becomes a factor, मुझे नहीं लगता।
ठीक। नोवाक को अगर हम छोड़ दें, नोवाक के बाद एंडी मरे 2012 में चैंपियन थे, क्या लगता है अभी कुछ आगे बढ़ करके हासिल कर पाएंगे title?
Definitely Andy Murray definitely number one है इन द इन पसंदीदा से अच्छा नहीं, on form the man who is been there and is likely to win, पर उनको अगर अपसेट कोई कर सकता है मेरे ही रीडिंग से तो वो है डेल पोत्रो।
मतलब पसंदीदा खिलाड़ी। हाँ। hmm hmm हम्म हम्म, जी। और अब बात क्रिकेट की। सलामी बल्लेबाज जेसन रॉय के शानदार सत्तासी रन की बदौलत मेजबान इंग्लैंड ने पांचवें वनडे मैच में पाकिस्तान के खिलाफ अपनी पारी में नौ विकेट पर 302 रन बनाए। Middle order batsman Ben Stokes ने भी 75 रनों की जोरदार पारी खेली।
Hassan Ali replaces Amir.
पाकिस्तान की ओर से हसन अली ने चार और मोहम्मद आमिर ने तीन विकेट झटके।
It's the way to go when you're given a little bit of width and one in the slot.
जवाब में पाकिस्तानी टीम ने ताज़ा समाचार मिलने तक पाक टीम पांच
They're always going to scamper through for a single no matter where the ball went.
तीन विकेट के नुकसान पर एक सौ अट्ठानवे रन बनाए।
So Umar Gul completes his 10 is quite.
Rupinder साहब, जो अभी फिलहाल स्थिति तीन विकेट के नुकसान पर एक सौ अट्ठानवे रन, क्या लगता है?
कुछ अच्छी बैटिंग परफॉर्मेंस हुई है।
हम्म हम्म
बैटिंग उनका सफ़र किया वनडे सीरीज़ में, टेस्ट सीरीज़ में बहुत अच्छा खेले। टू टू बराबर करना इंग्लैंड को, इंग्लैंड में एक आउटस्टैंडिंग रिजल्ट है पाकिस्तान के लिए, जो उनके घर में आजकल कोई जाके खेलता ही नहीं है। तो वो कारण उसका था कि उसमें बैटिंग थे उनके पास दो उनके उम्दा खिलाड़ी मिसबाह उल हसन और यूनिस खान, दोनों अनफॉर्चुनेटली वनडे सीरीज़ में खेल नहीं है।
हम्म
बॉलिंग उनकी अच्छी है, बैटिंग अच्छी नहीं है। वनडे सीरीज़ में इंग्लैंड ने उनको टोटली वाइप आउट कर दिया।
और जेसन रॉय का क्या कहेंगे? बहुत शानदार पारी रही उनकी।
जेसन रॉय शानदार पारी है, इनिशियली थोड़ा सा चांस मिलते हैं उनको, टेक्निकली इतने सुपर्ब नहीं है, अभी भी टेस्ट मैचेस नहीं खेल रहे हैं, पर जेसन रॉय और एलेक्स हेल्स ऊपर आते हैं, एक भी अगर थोड़ी देर तक टिक जाता है और जो रूट उनके साथ आ जाता है, बहुत आउटस्टैंडिंग करते हैं।
हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म
और नीचे Ben Stokes, Chris Woakes, Moeen Ali जैसे, और बेस्टो या अगर बटलर खेलता है तो वो आउटस्टैंडिंग वनडे टीम अभी इंग्लैंड की हो गई है।
चलिए, ओपनर मनदीप सिंह की बेहतरीन पारी के बदौलत इंडिया ए ने ऑस्ट्रेलिया ए को सत्तावन रनों से हरा दिया। ऑस्ट्रेलिया के मैकाई मैदान पर खेले गए मैच में भारत ए ने टॉस जीतकर निर्धारित 50 ओवर में चार विकेट के नुकसान पर दो सौ छियासठ रन बनाए। मनदीप सिंह पांच रन से शतक नहीं बना सके। जवाब में खेलने उतरी ऑस्ट्रेलिया ए की टीम भारतीय गेंदबाजों की धारधार गेंदबाजी के आगे टिक नहीं सकी और दो सौ नौ रन पर आउट हो गई। लेग स्पिनर युजवेंद्र चहल ने सर्वाधिक चार विकेट झटके। रुपिंदर जी, वाकई क्या खेल दिखाया इंडिया का, तारीफ करनी चाहिए, चाहे आप फील्डिंग की बात करें, आप बॉलिंग की बात करें, बैटिंग, सभी फील्ड्स में बहुत अच्छा प्रदर्शन।
मैं ये रीड करता हूँ इससे कि इंडिया ए जो कि टॉप इंडियन टीम नहीं है, उसमें कम पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस है, उसके कारण बहुत अच्छे प्लेयर हैं।
हम्म हम्म
एक कोच बिल्कुल प्रोफेशनल, बिल्कुल राइट मैन, राहुल द्रविड़।
हम्म
दूसरी सिलेक्शन फेयर एंड स्क्वायर, इतना ज़्यादा पॉलिटिकल पुशिंग नहीं होती जैसे हमारी सीनियर टीम में होती है। In fact lots of them deserve to be playing in our senior team, वो अनफॉर्चुनेटली होता नहीं है। मनीष पांडे आउटस्टैंडिंग है या युजवेंद्र चहल आउटस्टैंडिंग है, करुण नायर आउटस्टैंडिंग है, पर उनको चांस नहीं दिया जाता।
बिल्कुल,
तो ये चीज़ दर्शाता है हमारा पोटेंशियल सुपर्ब है। प्लीज़ कम से कम पॉलिटिकल इंटरफेरेंस करो और बेंच स्ट्रेंथ को जल्दी से जल्दी ला के मौका दो, स्पेशली जब तुम वेस्ट इंडीज जैसे टीम को हराई दोगे किसी भी प्लेयर के साथ, तो क्यों नहीं मनीष पांडे खेल रहा जी, क्यों नहीं युजवेंद्र चहल खेल रहा जी, क्यों वही जडेजा घिसा पिटा, वही अश्विन, वही विराट कोहली सब जगह चले जा रहे हैं।
बेंच स्ट्रेंथ बहुत अच्छी है, हाँ, इस्तेमाल करना। हम्म हम्म ठीक,
तो ये सब चीज़ें इंडियन टीम को सोचनी चाहिए। टैलेंट की कोई कमी नहीं, दूसरे स्पोर्ट्स में भी कमी नहीं है, सिस्टम साथ नहीं देता है, टीम गेम में डिफिकल्ट हो जाता है।
हम्म हम्म
नीचे इंडिया ए में कोई पॉलिटिक्स नहीं हो रही, आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस।
हम्म
ऊपर थोड़ी सी घिसपिट हो रही है, थोड़ा सा कम लेवल का परफॉर्मेंस। यही सीखने वाली बात है।
चलिए, ये चयनकर्ताओं के ऊपर है, उनको देखना है वो किसको खेलने के लिए बुलाएंगे। <laughs> पांचवें एक दिवसीय मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया ने श्रीलंका को पांच विकेट से पराजित कर दिया है। मिचेल स्टार्क की घातक गेंदबाजी की मदद से मेहमान ऑस्ट्रेलिया ने पांचवें वनडे में मेजबान श्रीलंका की पारी एक सौ पचानवे रन पर समेट दी। श्रीलंका ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया, लेकिन उसकी ओर से कोई भी बल्लेबाज अर्धशतक नहीं बना सका। जवाब में ऑस्ट्रेलिया की शुरुआत अच्छी नहीं रही। जवाब में ऑस्ट्रेलिया ने पांच विकेट के नुकसान पर एक सौ निन्यानवे रन बनाकर मैच जीत लिया।
मिचेल स्टार्क की गेंदबाजी वाकई लगता है कहीं ना कहीं काम आ गई।
धाकड़ धांसू बॉलिंग मिचेल स्टार्क की ऐसे पिचेस पे परफॉर्म करना आउटस्टैंडिंग है।
<laughs> जी। हम्म हम्म।
पर ये देखने वाली बात है कि ओवरऑल ऑस्ट्रेलियन टीम अभी बाहर जाके अच्छा नहीं कर रही। इंडिया में भी फोर ज़ीरो टेस्ट सीरीज़ आ रही थी, यहाँ भी थ्री ज़ीरो हार गई है। स्पिन बॉलिंग उनका बैट्समैन नहीं खेल पा रहा है, बॉलिंग फिर भी ठीक है, आउटस्टैंडिंग फास्ट बॉलर्स हैं, पर स्पिनर्स नहीं है जो इसमें एक्सप्लॉइट कर सके।
ठीक।
एडम जाम्पा को खिलाया है, वनडे सीरीज़ में थोड़ा सा अच्छा है, वनडे सीरीज़ में एक्सपोज कम होते हैं, इनकी सीरीज़ जीत गए फोर वन। पर टेस्ट सीरीज़ में क्या हाल हुआ था, ज़ीरो थ्री। इयन चैपल रो रहे हैं कि आजकल की ऑस्ट्रेलियन टीम वो धांसू टीम नहीं रही जो बाहर जाके भी जीत सके, और उनको डर है क्योंकि
श्रीलंका की टीम में भी कुछ ऐसा खास बैटिंग साइड बहुत लचर नजर आई।
कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, उसके बावजूद ऑस्ट्रेलिया हार गई।
हाँ हाँ।
बहुत बेकार टीम खेल पा रही है बैटिंग ओवरसीज़ कंडीशन में। यही बात से ऑस्ट्रेलियन के दिग्गज खिलाड़ी जो पास्ट के हैं वो रो रहे हैं कि ऑस्ट्रेलिया के बैट्समैन अभी कोप नहीं कर पा रहे।
हम्म हम्म।
साउथ अफ्रीका के भी जब इंडिया आए थे कोप नहीं कर पाए थे।
जी।
तो ये अडेप्टेबिलिटी इन लोगों को करनी चाहिए। इंडिया के लिए हम रोते हैं बाहर जाके नहीं खेल पाते, पर उनकी टीमों का भी यही हाल हो गया। ये वन डे के आने से, टी ट्वेंटी के आने से जो बैट्समैन टेक्निक है टेस्ट मैचेस के लिए और अडेप्टेबिलिटी है ओवरसीज टूर्स के लिए, वो कम होता चला जा रहा है।
हम्म हम्म। जी। चलिए एक नजर डालते हैं दिलीप ट्रॉफी पर। मयंक अग्रवाल ने शानदार शतक की मदद से इंडिया ब्लूज ने चार दिवसीय दिलीप ट्रॉफी मैच के पहले दिन सबका आकर्षण का केंद्र बने। ग्रेटर नोएडा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में इंडिया ग्रीन के खिलाफ मयंक ने गौतम गंभीर के साथ पहले wicket पर 212 रन की साझेदारी की।
Ball actors in by Mayank Agarwal.
गंभीर 90 run के स्कोर पर रन आउट हो गए।
He's on a roll, isn't
पहले दिन का खेल समाप्त होने तक इंडिया ब्लू ने तीन विकेट के नुकसान पर 336 रन बना लिए थे।
अब इस तरह की फ़ील्ड सजाई हो आपने लेग साइड पे।
फील्डर का। पर ऐसे मौके कई बार भुनाने पड़ते हैं।
अजरबैजान के बाकू में चल रहे विश्व चेस ओलंपियाड में भारतीय शतरंज टीम ने दोनों वर्गों में शानदार प्रदर्शन किया। पुरुष टीम ने कोस्टारिका को चार शून्य से और महिला टीम ने ब्राजील को तीन एक से हराकर पूरे अंक हासिल किए। बहरहाल मुकाबले में भारत की ग्रैंड मास्टर डी हरिका को अपने से कम रैंक के ब्राजीलियन खिलाड़ी के हाथों पराजय का मुंह देखना पड़ा। पुरुष वर्ग में ग्यारहवीं वरीयता प्राप्त विदित संतोष गुजराती ने बत्तीसवीं चाल में जीत दर्ज की। इसके बाद grand master B Adhiban, S P Sethuraman और कार्तिकेयन मुरली ने अपने अपने प्रतिद्वंद्वियों को आसानी से मात दी। महिला वर्ग में सौम्या स्वामीनाथन, प्रत्युषा बोदा और तानिया सचदेव ने अपनी अपनी बाजियां जीती।
रुपिंदर साहब, चेस एक ऐसा खेल है जहां पर लगता है कि भारतीयों का दबदबा अच्छा है, भारतीय अच्छा खेल दिखाते हैं। यहाँ पर भी हम देखते हैं, तो क्या उम्मीद करते हैं अभी?
अच्छा करना चाहिए, डेप्थ है, बढ़ रहे हैं, पर अभी भी वो खिलाड़ी आना बाकी है जो विश्वनाथ आनंद का स्तर का हो।
हम्म हम्म हम्म
तो नीचे से आ तो रहे हैं, पर वो ब्रेक थ्रू किसी को करने के लिए, जैसे अभिनव बिंद्रा ने किया वैसे ही विश्वनाथन आनंद ने किया।
हम्म
वो जाके स्पेन में सेटल हुए, वहाँ पे ज़्यादा कंपटीशन खेलने को मिलते हैं, ज़्यादा फिटनेस की तरफ देखते हैं, ज़्यादा एक्सपोजर है। और विश्वनाथन आनंद ने वो लीप लिया जो हमारे दूसरे चेस प्लेयर अभी कर नहीं पा रहे हैं। ठीक है,
कोस्टारिका को चार शून्य से हम हराते हैं, या ब्राजील को तीन एक से।
कोस्टा रिका क्या आता है, ये तो बहुत जैसे क्रिकेट में इंडिया जिम्बाब्वे को हराती है उस तरह का मैच है, ये इम्पोर्टेंट नहीं है।
हाँ हाँ <laughs> जी। हम्म
रशिया के साथ कैसे खेलते हैं, चाइना के साथ कैसे खेलते हैं, ये सब इम्पोर्टेंट होता है।
हम्म
कोस्टा रिका उसी तरह है जैसे इंडिया वेस्ट इंडीज़ को जाके धो आती है, जिम्बाब्वे को धो आती है, उसी तरह से चेस में कोस्टा रिका के ऊपर जीतने वाला है।
मर्सिडीज टीम के चालक निको रोजबर्ग ने जोरदार नुमाइश करते हुए इतालवी ग्रां प्री का खिताब अपने नाम किया। उनके टीम साथी लुइस हैमिल्टन को पोल पोजीशन से फीकी शुरुआत का खामियाजा उठाना पड़ा, जिससे उन्हें दूसरा स्थान मिला। एक समय हैमिल्टन छठवें स्थान पर फिसल गए थे, लेकिन उन्होंने संघर्ष में जोरदार वापसी की। फेरारी टीम के सेबेस्टियन वेटल तीसरे स्थान पर रहे। हॉलैंड के चालक रॉबर्ट जेनिंग्स ने टूर ऑफ स्पेन के चौदहवें चरण में संतुलित प्रदर्शन करते हुए पहला स्थान हासिल किया। दूसरी ओर ओवरऑल मुकाबले में नैरो क्विंताना अपनी बढ़त बनाए रखने में सफल रहे।
पिछले साल इंजरी की समस्या से घिरे रहने वाले रॉबर्ट जैसिंक ने टूर ऑफ स्पेन के चौदहवें चरण में अपने अच्छे प्रदर्शन से सबको प्रभावित किया। जैसिंक ने पहाड़ों के बीच 190 किलोमीटर लंबी इस रेस में जब फिनिश लाइन पार की तब वे अपने निकटतम प्रतिद्वंदी से सात सेकंड आगे थे। मुकाबले के बाद जैसिंक ने अपने प्रदर्शन पर संतोष जताया। उन्होंने माना कि इस सीजन में अभी तक वे कुछ खास नहीं कर पाए थे। उधर कोलंबियाई चालक नैरो क्विंताना भले ही चौदहवें चरण में जैसिंक से एक मिनट और सैंतालीस सेकंड पीछे रहे, पर वो ओवरऑल मुकाबले में रेड जर्सी अपने पास बनाए रखने में सफल रहे। पिछले दो साल के ओवरऑल विजेता क्रिस फ्रूम चौदहवें चरण में दूसरे नंबर पर थे। साथ ही ओवरऑल मुकाबले में भी वे क्विंताना को चुनौती दे रहे हैं।
तो SPORTS HOUR के HINDI संस्करण में आज फिलहाल इतना ही। पर जाने से पहले हम अपने खेल विशेषज्ञ का धन्यवाद करना चाहेंगे। रुपिंदर जी, बहुत बहुत शुक्रिया इस सारी चर्चा के लिए।
धन्यवाद सतेंद्र।
और अंत में एक नजर डालते हैं खास खास खबरों पर। Beijing Olympic gold medalist Bindra ने निशानेबाजी को कहा अलविदा।
यूएस ओपन के डबल्स मुकाबलों में सानिया मिर्जा और रोहन बोपन्ना बढ़े आगे, पेस की जोड़ी हुई पराजित। विलियम्स बहनें वावरिंका और मरे यूएस ओपन के चौथे दौर में। और फीकी शुरुआत के बाद हैमिल्टन पिछड़े, रोजबर्ग को मिला इटालियन ग्रां प्री का खिताब। तो SPORTS HOUR में आज फिलहाल इतना ही, पर खेलों से जुड़ी ज्यादा जानकारी के लिए आप हमारी sites Facebook dot com slash Doordarshan sports और Twitter dot com slash D D sports channel पर भी जा सकते हैं। और इसके साथ SPORTS HOUR को और बेहतर करने के लिए यदि आपके पास कोई सुझाव है, आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी है sports hour four at Gmail dot com. तो अब हमें हमारी पूरी टीम के साथ इजाज़त दीजिए। नमस्कार।